तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा कि Groww ऐप के अंदर आप SME IPO के अंदर पैसा लगा के पैसा कैसे कमाएंगे। दोस्तों आपने मेन लाइन के आईपीओ तो कई सारे लगाए होंगे और यहाँ पे चांसेस भी आपके कम ही रहते हैं कि आपका पैसा यहाँ पे बनेगा। बट दोस्तों अगर आप SME IPO में पैसा लगाते हैं और अगर आप सही आईपीओ में पैसा लगाते हैं, ऑलमोस्ट आपका पैसा यहाँ पे तीन टाइम तक हो सकता है। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा कि Groww ऐप के अंदर आप SME IPO में पैसा कैसे लगाएंगे, कैसे आप यहाँ पे रिसर्च करेंगे किस SME IPO में पैसा लगाना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और डिटेल्स में समझ लेते हैं कि आप Groww ऐप के अंदर SME IPO में पैसा लगा के पैसा कैसे कमाएंगे। तो Groww ऐप के अंदर SME IPO में पैसा लगाने के लिए सबसे पहले आपको Groww ऐप के अंदर अपना अकाउंट बनाना होगा। अकाउंट बनाने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैं Groww ऐप ओपन करूंगा। जैसे ही आप ऐप को ओपन करेंगे आपको अपना पिन देना है। यहाँ पे आप अपना पिन भरेंगे। जैसे ही आप पिन भरेंगे यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना है। जैसे ही आप कुछ सेकंड वेट करेंगे तो यहाँ पे देखिए आईपीओ का सेक्शन से आपको आईपीओ के ऊपर क्लिक करना है। जब आप यहाँ पे फर्स्ट टाइम आएंगे तो कई लोगों को यहाँ पे SME IPO अप्लाई करने का ऑप्शन नहीं आता। तो यहाँ पे देखिए रेगुलर आईपीओ लिखा है राइट साइड में, आपको सिंपल सा इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए रेगुलर्स के नीचे एक ऑप्शन है एसएमई यानी स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस, आपको यहाँ पे एक चेकबॉक्स लगा देना है। देन आपको डन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप डन के ऊपर क्लिक करेंगे विद इन अ सेकंड आप देखेंगे कि सभी SME IPO आपके डिवाइस के अंदर शो करने लग जाएंगे। तो सबसे पहले तो हम लोग समझ लेते हैं कि भाई SME IPO के अंदर कितना पैसा बन सकता है। तो आज की डेट में एक आईपीओ लिस्ट हुआ है, उसकी मैं आपको लिस्टिंग दिखाता हूँ कितने प्रीमियम के ऊपर वो लिस्ट हुआ है। तो यहाँ पे देखिए हम एक आईपीओ सर्च करेंगे विंसोल इंजीनियरिंग लिमिटेड, ठीक है। तो ये आईपीओ आज की डेट में लिस्ट हुआ है। देन हमने एक्सपेक्ट किया था कि इस आईपीओ के अंदर दो लाख से भी ज्यादा का प्रीमियम देखने को मिलेगा, बट प्रीमियम उससे कई ज्यादा है। यहाँ पे अगर आप इसका देखेंगे तो तीन सौ रुपए से प्लस से ये ज्यादा लिस्ट हुआ है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो पूरा हंड्रेड परसेंट यहाँ पे बाइंग आ चुका है, क्योंकि कंपनी का बिजनेस मॉडल यूनिक है। जितने भी ग्रीन सेक्टर से रिलेटेड कंपनी है सभी कंपनी के लिए काम करती है, जैसे अडानी ग्रीन, केपी एनर्जी, जितनी भी कंपनियों के आपने नाम सुना होगा उनके लिए ये कंपनी पूरा बैकएंड का काम करती है। जैसे उनका स्ट्रक्चर बनाना, उनके लिए केबलिंग करना, उनके ग्रिड मेंटेन करना, पूरे प्लांट को मैनेज करना, स्ट्रक्चर टावर लगाना, इस तरीके के जो भी बेसिक काम होते हैं सारे काम यही कंपनी करती है। और इंडिया के अंदर जितनी भी ग्रीन सेक्टर से रिलेटेड कंपनी है सभी का मैनेजमेंट ये कंपनी करती है, इसलिए इस कंपनी की ज्यादा डिमांड है। और यहाँ पे काफी लोगों ने पैसा लगाया, देन जिनको भी अलॉटमेंट मिली है उनका पैसा यहाँ पे तीन टाइम हो चुका है। यानी अगर उन्होंने एक लाख रुपए लगाए तो उसके ऊपर उनको तीन लाख रुपए तक का यहाँ पे रिटर्न मिल चुका है। तो अभी आपको कैसे एनालाइज करना है कि आपको किस आईपीओ के अंदर पैसा लगाना है और Groww ऐप में आपको SME IPO कैसे अप्लाई करना है। तो सबसे पहले तो हम समझ लेते हैं कि भाई आपको कैसे आइडेंटिफाई करना है कि आपको किस SME IPO में पैसा लगाना है। तो इसके लिए आप एक काम कर सकते हैं, आपको गूगल के ऊपर आना है, यहाँ पे आप आएंगे, देन आपको एक वेबसाइट सर्च करना है Money Mint Idea dot ठीक है, आप ऐसा यहाँ पे सर्च करेंगे। अभी मैं आपको वो तरीका बता रहा हूँ कैसे आपको आइडेंटिफाई करना है, साथ में आपको आईपीओ में लाइव अप्लाई करके भी दिखाऊंगा कैसे आपको SME IPO के अंदर अप्लाई करना होता है। तो यहाँ पे देखिए ये वाली वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं आपको तीन पॉइंट बताऊंगा, तीन पॉइंट को माइंड में रख के ही आपको SME IPO के अंदर अप्लाई करना है। अगर उन तीन पॉइंट के अंदर आईपीओ फिट नहीं बैठता तो उस आईपीओ को आपको अवॉइड करना है। अभी मुझे अच्छे से पता है कि आप में से काफी सारे लोग मेन लाइन आईपीओ के अंदर पैसा लगाते हैं, then main line IPO दोस्तों यहाँ पे काफी कम आते हैं और उसके अंदर इतना कॉम्पिटिशन हो जाता है कि आपको आईपीओ मिलने के चांसेस कम हो जाते हैं। बट अगर आप थोड़ी सी ज्यादा कैपिटल का यूज करेंगे then SME IPO के अंदर आप पैसा लगाएंगे तो आपका पैसा यहाँ पे दो से तीन गुना हो जाता है अगर आपको अलॉटमेंट मिल जाती है। तो यहाँ पे आना है, then यहाँ पे आपको तीन डॉट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप तीन डॉट के ऊपर क्लिक करेंगे, देखिए मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आपको जीएमपी प्राइस के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप जीएमपी प्राइस के ऊपर क्लिक करेंगे ये वाला पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए आपको उस आईपीओ को ढूंढना होगा जिस आईपीओ के अंदर आप इंटरेस्टेड है और आपको लगता है कि उस आईपीओ में पैसा बन सकता है। तो यहाँ पे देखिए ये आपको विंसोल देखने को मिल जाएगा। जिस भी आईपीओ में आप पैसा लगाना चाह रहे हैं उस कंपनी को आपको ट्रैक करना है, कब आईपीओ ओपन हो रहा है, कब आईपीओ क्लोज हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा एस्टिमेटेड प्रॉफिट था वो तीन लाख सोलह हजार। तो जिन लोगों को भी ये आईपीओ लगा है उनको तीन लाख से भी ज्यादा का यहाँ पे प्रॉफिट हो गया एक लॉट के अंदर। Then हमारा जो एस्टिमेटेड लिस्टिंग था वो दो सौ तिहत्तर रुपए के आसपास होना था, बट यहाँ पे अगर आप Groww के अंदर आएंगे then देखेंगे तो तीन सौ तिरासी रुपए के ऊपर ये लिस्ट हुआ है। तो आप खुद भी देख सकते हैं कितना गुना यहाँ पे प्रीमियम मिला है। और प्रीमियम अगर आप यहाँ पे इसका टोटल देखेंगे तो चार सौ ग्यारह परसेंट का यहाँ पे प्रीमियम देखने को मिला है। तो दोस्तों SME IPO के अंदर काफी पैसा बन सकता है अगर आपकी रिसर्च सही है और आप सही रिसर्च करके यहाँ पे पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो आपका पैसा यहाँ पे इजीली बन जाएगा। तो चलिए हम लोग उसी टॉपिक पे यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पे अभी आपने देखा था कि भाई जो हमारा अनुमान था उसके हिसाब से तीन लाख सोलह हजार आठ सौ बनने थे, बल्कि अभी के टाइम में अगर आप देखेंगे तो चार लाख से भी ज्यादा का पर लोट के अंदर प्रॉफिट देखने को मिल चुका है। ऐसे आपको आईपीओ का यहाँ पे जीएमपी आइडेंटिफाई कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, अगेन आपको यहाँ पे आना है, then इन थ्री डॉट के ऊपर दोबारा से क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए आईपीओ Subscription Status के ऊपर क्लिक करना है। पहले आपको जीएमपी के ऊपर क्लिक करना है, उसके बाद आईपीओ Subscription Status के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको नीचे आना है, then यहाँ पे जिस भी आप आईपीओ में पैसा लगाना चाह रहे हैं यहाँ पे आपको आना है। Then आपको यहाँ पे देख लेना है कि उस आईपीओ के आगे ओवर सब्सक्राइब लिखा होना चाहिए, ठीक है। जिस आईपीओ के आगे ओवर सब्सक्राइब लिखा नहीं हो तो उस आईपीओ को आप कैसे अवॉइड कर दीजिए। जिस आईपीओ के आगे ओवर सब्सक्राइब लिखा है उसी आईपीओ में आपको यहाँ पे पैसा लगाना है। तो यहाँ तक मुझे लगता है चीजें अच्छे समझ आ गई होगी। अभी दोस्तों हम लोग अगले पॉइंट की बात कर लेते हैं कि उस आईपीओ के अंदर डिमांड अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। तो डिमांड हम लोग कैसे एनालाइज करते हैं, तो उसके लिए इसी पे टेबल के ऊपर आपको एक चीज देखना है। जिस भी आप आईपीओ में पैसा लगाना चाह रहे हैं, जैसे मैं इंडियन एमल्सीफायर्स के अंदर पैसा लगाना चाह रहा हूँ, यहाँ पे देखिए मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको नीचे आना है, then यहाँ पे आपको डे बाय डे का सब्सक्रिप्शन देखना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, तो यहाँ पे देखिए डे बाय डे का सब्सक्रिप्शन अपने को देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए यूआईबी, एनआई और रिटेल्स, ठीक है। यहाँ पे एक चीज हमेशा ध्यान रखिएगा SME IPO के अंदर, यहाँ पे तीनों सेगमेंट होने चाहिए, क्यूआईबी भी होना चाहिए, एनआई भी होना चाहिए और रिटेल भी होना चाहिए। अगर यहाँ पे तीनों में से कोई मिसिंग है तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप थोड़ा सा कोशिश करें उस आईपीओ को आप अवॉइड कर दे, ठीक है।
इसके साथ ही यहाँ पे आपको day by day subscription monitor करना होगा। यहाँ पे सब्सक्रिप्शन बढ़ते क्रम में होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे जो भी अपडेट रहेगी शाम के साढ़े सात बजे इसकी अपडेट आ जाती है, तो तभी आपको यहाँ पे चेक करना है। इसे दिन में एक दो बार अपडेट होता रहता है, बट साढ़े सात बजे एग्जैक्ट डाटा यहाँ पे आ जाता है, तो उसको यहाँ पे आपको मॉनिटर करना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो तीन दिन ही आईपीओ ओपन रहने वाला है, तो लास्ट डे के दिन ही आपको आईपीओ के अंदर अप्लाई करना है और यहाँ पे इसका सब्सक्रिप्शन जो है बढ़ते रहना चाहिए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आपको बिडिंग का डाटा मॉनिटर करना होगा। तो यहाँ पे देखिए हर कैटेगरी के लिए कुछ शेयर रिजर्व रखे जाते हैं। यहाँ पे अगर आप क्यूआईबी पोर्शन के अंदर देखेंगे तो छह लाख दस हजार शेयर, एनआई के अंदर आप देखेंगे तो चार लाख साठ हजार शेयर, देन रिटेल कैटेगरी के अंदर आप देखेंगे तो दस लाख सत्तर हजार शेयर, देन एंकर इन्वेस्टर को यहाँ पे जो शेयर अलॉट किए गए वो नौ लाख दस हजार। टोटल अगर आप देखेंगे तो इक्कीस लाख चालीस हजार शेयर यहाँ पे रिजर्व रखे गए। यहाँ पे आपको ऐसा स्क्रॉल करना है। देन यहाँ पे अगर आप साइट में देखेंगे तो अभी तक जो बिडिंग लग चुकी है इस आईपीओ के अंदर एक करोड़ इकसठ लाख तिरपन हजार शेयर के लिए यहाँ पे बिडिंग लग चुकी है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप साइट में थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपका जो चांसेस है वो 15.110 है। इसका सीधा सीधा मतलब है कि 15 एप्लीकेशन में से एक एप्लीकेशन का अप्रूव होने का यहाँ पे चांसेस है, या आप कह सकते हैं कि 16 एप्लीकेशन में से एक एप्लीकेशन अप्रूव होने का चांसेस है। तो ये सभी डाटा को एनालाइज करने के बाद ही आपको आईपीओ के अंदर अप्लाई करना है। देन आईपीओ के लास्ट डे के दिन ही आपको अप्लाई करना है। मैं अगेन रिपीट कर रहा हूँ, सारा डाटा देखेंगे देन आईपीओ के लास्ट डे के अंदर आप अप्लाई कर देंगे। देन अगर आपको अलॉटमेंट मिल जाती है तो हंड्रेड परसेंट चांसेस रहेगा कि आपका पैसा यहाँ पे डबल हो जाएगा। यहाँ पे अगेन हम लोग Groww पे आएंगे, देन यहाँ पे हम लोग आईपीओ के अंदर अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग इसको बेक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए Groww के हम होम पैनल पे आ चुके हैं। यहाँ पे आईपीओ हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए मैंने आपको बताया था इंडियन इमल्सीफायर्स, मैं उसी आईपीओ के अंदर आपको अप्लाई करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए इंडियन इमल्सीफायर सोलह मई तक आईपीओ ओपन रहेगा चार बज के पचास मिनट तक, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हम लोग अप्लाई के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अप्लाई के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए कटअप प्राइस के ऊपर आपको रहने देना है, इसको कभी भी नहीं हटाना। देन यहाँ पे टोटल जो अमाउंट है वो एक लाख बत्तीस हजार रुपए हमको पे करनी होगी। और यहाँ पे देखिए ऊपर है आपको एक कैटेगरी देखने को मिल जाएगा रेगुलर, ठीक है। जो रिटेल कैटेगरी के अंदर आता है उसके अंदर आपको रेगुलर अप्लाई करना है। यहाँ पे अगर आप किसी और कैटेगरी में अप्लाई करना चाह रहे हैं तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे हाई नेटवर्थ यानी जो क्यूआईबी पोर्शन रहता है उसके अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं, जिसके अंदर आपको दो लाख रुपए से लेके पांच लाख तक आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। बट हम लोग रिटेल कैटेगरी के अंदर ही अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे हम कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जिस यूपीआई आईडी से आप पेमेंट करना चाह रहे हैं वो यूपीआई आईडी यहाँ पे भरेंगे। तो ये फोन पे की आईडी है। नीचे एक ऑप्शन है अप्लाई फॉर आईपीओ, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अप्लाई फॉर आईपीओ के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए IPO request Indian emulsifier amount block एक लाख बत्तीस हजार, यहाँ पे आपको डन करना है। चौबीस घंटे के अंदर आपको इसको पेमेंट्स करना होगा। तो यहाँ पे आप डन के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे आप डन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सभी डिटेल्स ये आपको ये शो कर देगा। जिस भी यूपीआई ऐप का आपने यूज किया उस ऐप को ओपन करके आपको पेमेंट्स कर देना है। यहाँ पे हम फोन पे ऐप ओपन करेंगे। जैसे ही आप कुछ टाइम वेट करेंगे, यहाँ पे देखिए आपको कुछ इस तरीके का पॉपअप शो करेगा। तो यहाँ पे आपको सेट ऑटो पे के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको कुछ इस तरीके का ये इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे सेट ऑटो पे के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेट ऑटो पे के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे स्क्रीन ब्लैंक हो जाएगा। यहाँ पे आप अपना यूपीआई पिन भरेंगे, देन यहाँ पे आप डन के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप अपना पेमेंट कंप्लीट कर देंगे तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे सभी कुछ टाइम बाद यहाँ पे आप देखेंगे सभी यहाँ पे चेकबॉक्स लग जाएगा। देन आपको अलॉटमेंट मिलता है तो यहाँ पे भी आपको चेकबॉक्स लिखा देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर आपके सभी डाउट क्लियर हो गए होंगे कैसे आपको SME IPO के अंदर पैसा इन्वेस्ट करना है, किस आईपीओ में आपको पैसा इन्वेस्ट करना है, देन आपका यहाँ पे पैसा कितना बन सकता है। तो दोस्तों अगर यहाँ तक आपने वीडियो देख लिया और ये वीडियो आपको अच्छा लगा और इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले ताकि फ्यूचर्स में ऐसी आईपीओ से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।